टीवी पे वो एड्स देखे हैं आपने जिनको घर वालों के सामने लाइट की स्पीड से भी तेज भाग के रिमोट उठा के हम फटाफट बदल देते हैं। समझ गए ना किसकी बात हो रही है? अब सोचो किसी फिल्म का सिर्फ पोस्टर सेम उसी एड की याद दिला दे तो पूरी फिल्म के अंदर कितना खतरा हो सकता है। समझदार को इशारा काफी है। एक जमाना था जब बॉलीवुड में फिल्में एक्टर्स के नाम से चलती थी, लेकिन यहाँ मामला ठीक उल्टा है। लोग फिल्म से दूर भाग रहे हैं एक्टर्स का नाम सुन के। आज से ऑलमोस्ट आठ साल पहले 2014 में हम सबकी जिंदगी में ek villain की एंट्री हुई थी। मतलब फिल्म के पहले सीन में ही हीरोइन को मार डालना और दो विलन्स के बीच में से किसी एक को चुनने के लिए मजबूर करना, खतरनाक कहानी जिसको कोई नहीं भूल सकता। अब उसी फिल्म के नाम का इस्तेमाल करके चार नए विलन्स को मार्केट में दोबारा उतारा गया है। ek villain returns फिल्म का नाम रखा गया है, लेकिन ऑडियंस का reaction ठीक इसके नाम का उल्टा है। कोई भी नहीं चाहता कि ये चार नए विलन्स रिटर्न करें, लेकिन trailer ने सब कुछ बदल के रख दिया है। MOHIT SURI की फिल्म है तो म्यूजिक और सस्पेंस दोनों पे उंगली उठाना किसी पाप से कम नहीं होगा। ये बंदा लोगों के दिमाग से खेलना जानता है। स्पेशली trailer जिस तरीके से एडिट किया गया है उसको पूरा देखने के बाद भी आप असली विलन कौन है इस सवाल के जवाब से काफी दूर हो। सबके सब विलन लग रहे हैं। पर्सनली मुझे मजा आएगा अगर इस फिल्म को रेस फ्रेंचाइज के स्टाइल में बनाया जाए। थोड़ा थोड़ा Malang वाली वाइब्स भी आ रही हैं मुझे। बोले तो कौन अच्छा है कौन बुरा, क्लाइमेक्स से पहले कुछ समझ ही ना आए और एंड में अचानक से सब बदल जाए, ट्विस्ट ही ट्विस्ट। म्यूजिक अच्छा है, बैकग्राउंड में तेरी गलियां भी सुनने को मिल गया। कहानी जबरदस्त हो सकती है और शायद सस्पेंस सबके होश उड़ाने में सक्सेसफुल भी हो जाए। लेकिन सबसे बड़ा सरप्राइज मेरे लिए है फिल्म की कमजोर कास्टिंग का चालाकी से इस्तेमाल करना। जो सबसे बड़ी वीकनेस है उसको सस्पेंस के पीछे छुपा दो। बोले तो ये सारे एक्टर्स पब्लिक की नजरों में जीरो हैं, बट trailer ने इन सबको फिलहाल हीरो बना दिया है। स्पेशली दिशा और तारा का जो लास्ट सीन है वो पूरे trailer की हाईलाइट है। ऐसा तो कुछ सोचा ही नहीं था। लेकिन देखो फिल्म की थीम लव स्टोरी रखी गई है, वो मुझे trailer में काफी गड़बड़ लगी। स्पेशली जब आप ओरिजिनल फिल्म में सिद्धार्थ और श्रद्धा का प्यार देखोगे ना, वो एकदम प्योर, सॉलिड और बिलीवेबल था। उनकी कहानी सच्ची लग रही थी। बट दिशा का इस्तेमाल फिर से वही ग्लैमर कंटेंट डालने के लिए हुआ है, आंखों को सुकून पहुंचाना। ये सब लव स्टोरी को मजबूत नहीं कमजोर कर देता है। एक तरफ जहाँ तब्बू जैसी एक्ट्रेस भूल भुलैया को अपनी परफॉर्मेंस से सुपरहिट बना रही हैं और आलिया भट्ट एज गंगूबाई बॉलीवुड का बैंक बैलेंस बढ़ा रही हैं, तो दूसरी तरफ ek villain returns जैसी फिल्म में एक्ट्रेस का इस्तेमाल सिर्फ लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए करना चाहती हैं। इवन पोस्टर्स को देख लो, वो फिल्म की थीम को बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट नहीं करते। ऐसा लगता है वो टीवी वाले एड के लिए फोटोशूट किया गया है। बॉलीवुड को बदलना पड़ेगा क्योंकि ऑडियंस भी बदल रही है। हमें कामासूत्रा का ज्ञान चाहिए होगा, हम पढ़ लेंगे, आप सिर्फ फिल्म पे फोकस करिए। लेकिन दोस्त एक्टर्स वाली कैटेगरी में मैं काफी सरप्राइज हूँ। अच्छा लगा कि जॉन फाइनली अपने फोर्स वाले अवतार में वापस लौट आए हैं। जबरदस्त एक्शन और नेगेटिव कैरेक्टर्स की शेड, ये बंदा हीरो नहीं विलन के रोल में ही जचता है। Bad boy of Bollywood is back. वो डायलॉग था ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। फाइनली शायद आज वो तारीख आई गई जब ARJUN KAPOOR किसी फिल्म को बर्बाद करने में फेल हो जाएं। ज्यादा तारीफ करना जल्दबाजी होगी, लेकिन trailer में बंदे को देखकर इस बार गुस्सा नहीं आया। क्लियर बोलूंगी मैं, इस फिल्म को अगर कोई बचा सकता है तो वो सिर्फ एक नाम है, MOHIT SURI. अगर कहानी ऐसी हुई जिसमें दिमाग फंस गया तो लोग एक्टिंग को इग्नोर मार के गालियां नहीं तालियां बजाएंगे, वरना चैलेंजेस बहुत सारे हैं इन चार विलन्स के लिए। सबसे पहले तो फिल्म के पोस्टर्स पता नहीं किसने बनाए हैं जो फिल्म की थीम को बिल्कुल सूट नहीं करते। उल्टा ये लोगों के मन में शक पैदा कर रहे हैं कि फिल्म के अंदर सिर्फ ग्लैमरबाजी होगी। ऊपर से ओरिजिनल फिल्म के साथ कंपैरिजन किया जाएगा वो अलग।
sidharth malhotra और riteish deshmukh दोनों को रिप्लेस करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। वैसे भी वो एक कोरियन फिल्म की रीमेक थी, इसीलिए कहानी पहले से ही स्ट्रॉन्ग थी, लेकिन इस बार फ्रेश कहानी खुद से तैयार करनी पड़ेगी। और फिर क्लैश भी तो करना है विद Vikrant Rona. उस फिल्म का trailer जिसने देख लिया वो भैया खुद को थिएटर जाने से नहीं रोक पाएगा। सब सुन लिया, अब बारी फैसले की। फैसला कौन करेगा? आप लोग, पब्लिक। बोलो इस फिल्म की किस्मत चमकेगी या फिर एक्टिंग और एक्टर्स की वजह से ek villain returns का बल्ब फ्यूज होने वाला है? नीचे लिख दो कमेंट्स में। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.